हेलो साथियों, कैसे हो आप सभी? आप सभी का स्वागत है दोस्तों। जो rajasthan Police की तैयारी के लिए जिन स्टूडेंट को वेट था वो उनके लिए बहुत ही अच्छी खबर है। ये जो आज Notification जारी हुआ है वो सोने पे सुहागा साबित होने वाला है दोस्तों, और उन साथियों के लिए तो ये बहुत ही बेनिफिशियल रहने वाला है जिन साथियों ने सीईटी की परीक्षा नहीं दी है या सीईटी की परीक्षा में उनके अच्छा स्कोर नहीं हो पाया है, क्योंकि rajasthan Police की भर्ती के लिए जो rac बटालियन होगी और जो आर RISF जो पद होंगे उनके लिए बिना सीईटी की परीक्षाएं होंगी। उनके लिए दोस्तों आज एक नया Notification जारी हुआ है और उस Notification में आपको दिया गया है कि जो हमारे पास जो rac बटालियन और RISF के जो पद होंगे वो तीन हजार सात सौ तीन हजार बहत्तर पद इसमें शामिल होंगे दोस्तों। ये नए पद सर्जित किए गए हैं दोस्तों। चलिए तो आज का जो Notification है उसके बारे में तमाम बातों को जानते हैं, उस Notification में क्या-क्या दिया गया है दोस्तों। यहां से इस Notification में हमें देखने को मिला है कि राजस्थान औद्योगिक सुरक्षा बल का होगा गठन, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल की तर्ज पर होगा गठन। तीन बटालियनों, तीन बटालियनों में तीन हजार बहत्तर नवीन पदों का होगा सर्जन। आवश्यक सुविधाओं के लिए इक्कीस करोड़ रुपए स्वीकृत किए गए हैं। और दोस्तों चलिए तो आगे की बातों को भी सुनते हैं। पूरे वीडियो को आप पूरे ध्यान के साथ सुने जिससे कि आपको पता चले कि कौन सी बटालियन में कितने पद होंगे और कितने पद बढ़े गए हैं, कहां से हमें फॉर्म अप्लाई करना है, किस तरीके से हमें फॉर्म अप्लाई करने हैं, करना है, इस प्रकार की तमाम बातों को जानने वाले हैं। तो आप थोड़ा सा टाइम निकाल के वीडियो के अंत तक चलिएगा। यहां से दिया गया है जयपुर 24 जुलाई प्रदेश की औद्योगिक इकाइयों को सुरक्षा प्रदान करने के लिए राजस्थान औद्योगिक सुरक्षा बल का गठन होगा। मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत ने इस आशय से आशय के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। राजस्थान औद्योगिक सुरक्षा बल में तीन बटालियनों, तीन बटालियन गठित की जाएंगी। इन बटालियनों का मुख्यालय भिवाड़ी होगा, चित्तौड़गढ़ और बालोतरा होगा। इनका गठन केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल की तर्ज पर होगा। बटालियनों के जिले और पंजीकृत इकाइयों के बारे में जाने तो चलिए तो इनके बारे में भी देखते हैं। भिवाड़ी बटालियन के कार्य क्षेत्र में जयपुर, अजमेर, सीकर, अलवर, झुंझुनू, भरतपुर, दौसा, टोंक, सवाई माधोपुर, करौली, धौलपुर जिले हैं। इनमें से तीन लाख इक्यासी हजार छह सौ चौरानवे पंजीकृत उद्यम इकाइयां हैं। चित्तौड़गढ़ बटालियन में, चित्तौड़गढ़ बटालियन में जो शामिल होंगी वो होंगी हमारे पास भीलवाड़ी, भीलवाड़ा, उदयपुर, कोटा, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, झालावाड़, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, बारां, बूंदी जिले में दो लाख उनचालीस हजार तीन सौ उनचालीस पंजीकृत इकाइयां हैं। वहीं बालोतरा बटालियन में जोधपुर, बीकानेर, श्रीगंगानगर, पाली, हनुमानगढ़, बाड़मेर, नागौर, चूरू, जालोर, सिरोही और जैसलमेर जिले शामिल होंगे। इनमें तीन लाख तिरपन हजार पाँच सौ अट्ठानवे पंजीकृत इकाइयां हैं। बटालियनों में तीन हजार बहत्तर, तीन हजार बहत्तर पद यहाँ से नवीन होंगे और यानी कि नए पद होंगे हमारे पास। कितने होंगे दोस्तों? यहाँ से तीन हजार बहत्तर पद शामिल किए गए हैं इसमें। और ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों, जिन साथियों ने सीईटी की परीक्षा नहीं दी है उन साथियों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहेगी ये चीज़ें कि आगामी आने वाली राजस्थान पुलिस में हमें rac की किस प्रकार से तैयारी करनी चाहिए, उसमें सीईटी का तो कोई झंझट ही नहीं है। चलिए तो और बातों को भी जानते हैं यहाँ से हम लोग। यहाँ से दोस्तों और चीज़ों को भी जाने ना हम इससे संबंधित। तो दोस्तों यहाँ से दिया गया है श्री अशोक गहलोत ने तीन बटालियनों के बटालियनों के लिए कुल तीन हजार बहत्तर नवीन पदों को सर्जन की स्वीकृति दी है। इनमें प्रति बटालियन कमांडेंट, डिप्टी कमांडेंट का एक एक पद, सहायक कमांडेंट के दस, कंपनी कमांडेंट के नौ पद, प्लाटून कमांडर के पैंतालीस पद, हेड कांस्टेबल के लिए दो सौ और कांस्टेबल के लिए सात सौ चौंतीस पद, सहायक अभिलेखकारी, कनिष्ठ लेखाकारी, सहायक प्रशासनिक अधिकारी, सूचना सहायक, चिकित्सा नर्स का एक एक पद, वरिष्ठ सहायक चपरासी के दो दो पद, कनिष्ठ सहायक के चार पद, कुक के दस पद स्वीकृत किए गए हैं। इसके साथ ही दोस्तों इक्कीस करोड़ रुपए की भी वित्तीय स्वीकृति इसने इसमें दिया गया है। श्री अशोक गहलोत ने बटालियंस को विभिन्न वाहन, फर्नीचर इत्यादि व अन्य सुविधाएं उपलब्ध कराने के लिए लगभग इक्कीस करोड़ करोड़ रुपए के वित्तीय प्रस्ताव की स्वीकृति दी है। इस स्वीकृति से प्रदेश की औद्योगिक इकाइयों को सहज एवं सुरक्षित वातावरण उपलब्ध कराया जा सकेगा। इससे प्रदेश में औद्योगिक विकास की गति मिलेगी। उल्लेखनीय है कि मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत ने पूर्व में राजस्थान औद्योगिक सुरक्षा बल के गठन के संबंध में घोषणा की थी। तो ये दोस्तों यहां से सबसे बड़ी खबर देखने को मिलती है हमें कि बटालियनों में हमारे पास तीन हजार बहत्तर नवीन पद होंगे और जिन साथियों ने अभी तक इसकी तैयारी को शुरू नहीं किया है वो इस तैयारी को अपनी एक नई दिशा के साथ और बिना किसी कंफ्यूज के अपनी तैयारी को और आगे बढ़ाए कि सीईटी इसमें लागू होगा या नहीं होगा। इस प्रकार दोस्तों एक कांस्टेबल और है, उसके लिए तो सीईटी लागू है, वो विद्यार्थी जानते ही होंगे। और दोस्तों इसी प्रकार की अपडेट पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इसके बेल आइकन को प्रेस करें, आगामी वीडियो का Notification आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। चलिए दोस्तों एक नई अपडेट के साथ फिर मुलाकात करता हूं, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।